यूपी में ना सिर्फ इंडस्ट्रियलिस्ट आ रहे हैं बल्कि फिल्म निर्माता निर्देशक भी अब काफ़ी संख्या में आ रहे हैं। कुछ समय पहले जाने माने फिल्म निर्माता के सी बोकाडिया ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की थी। आज थर्ड ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी जो है उसमें आए भी हैं। बोकाडिया साहब, अब यूपी अगर हम कहें तो फिल्म निर्माता निर्देशकों के लिए भी एक फ्रेंडली स्टेट बना है।
सर इतना आप देखो, अभी मेरी पिक्चर कल से शूटिंग है और पिक्चर का नाम है the signature. Anupam Kher, Anu Kapoor, Manoj Joshi, Mahima Chaudhary वगैरह वगैरह। फिर देख दूसरी बैक टू बैक शुरू हो रही है मेरी बीवी की शादी। ये पिक्चर आप समझो, अब आपके यहाँ के लोग जा रहे हैं बम्बई, बम्बई वाला Bokadia आपके इधर आया, तो ये कोई तो अट्रैक्शन होगा यूपी में, और वो अट्रैक्शन एक ही है, सिर्फ आपके महाराज जी सीएम साहब और नीचे के जो अफसर है ना, जो आज जो भाषण में बोला गया कि भाई बाहर अफसर इतने पॉजिटिव नेचर है आपके, टोटल जैसा राजा वैसे ही प्रजा। तो मैं sir thank you very much देता हूँ आप सबको। और basically film studio and training institute बनाने का मन था, तो मेरे राजस्थान गवर्नमेंट से भी उनका, चूँकि उन्होंने बोला आप राजस्थान के हो, प्लस आपका देहरादून में भी वहाँ बात हुई थी, लेकिन आपके महाराज जी से मिलने के बाद में मैंने मन बना लिया कि मैं आपके यूपी में स्टूडियो कम ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट खोलने जा रहा हूँ।
यही खोलेंगे आप। एक वक्त था आपकी फिल्में आज का अर्जुन, अमिताभ बच्चन जी, प्यार झुकता नहीं, मिथुन चक्रवर्ती, तेरी मेहरबानियाँ, जैकी श्रॉफ, ये सारे कलाकार कहीं ना कहीं आपने इनको पहचाना, इनको मौका दिया और लोगों ने बहुत प्यार किया।
प्यार झुकता नहीं तेरी तेरी मेहरबानियाँ।
पर आने वाले समय में आज आपके जो प्रोजेक्ट हैं उसमें भी ऐसे ही कलाकार ये लोग हैं।
मुझे 50 ईयर हो गए फिल्म लाइन में और 60 फिल्में हम लोगों ने रिलीज कर दी है, जिसमें हिंदुस्तान के हर एक्टर ने काम किया। शाहरुख खान, सलमान खान, रजनीकांत, आप नाम सुनेंगे बहुत बड़ा एक्टर हिंदुस्तान का, 100 करोड़ रुपए लेता है। मैंने 5 पिक्चर उसके साथ किया, बच्चन साहब के साथ 2 पिक्चर की, आज का अर्जुन, लाल बादशाह, बहुत पिक्चरें की सर। और अभी भी अच्छी फिल्में बना रहा हूँ। मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि मेरी पहचान एक अच्छे प्रोड्यूसर, अच्छे डायरेक्टर के नाते होती है और इसमें आप सब लोगों का ब्लेसिंग है। मैं इस बात को कभी भी नहीं भूलूंगा। I am thank you very much grateful. आप सबका आशीर्वाद बना रहे थे।
ग्रेटर नोएडा, नोएडा में जो फिल्म सिटी बन रही है वो आप यहाँ खोलना चाह रहे हैं जी, तो वो भी उससे भी कहीं ना कहीं कलाकार आएंगे, फिल्म मेकर्स आएंगे।
नहीं सर, मैं आपके लखनऊ और या बना, हाँ मैं वहाँ नहीं करूँगा सर। भाई उसके बारे में, मेरे बारे मैं मेरे बारे में क्या सर,
अच्छा, आप खुद अपना खोलेंगे तो आप अभी कब तक आप उसको शुरू करने का विचार?
मैं सर इनको बोला है 10-15 दिन में ये ज़मीन देने की बात कर रहे हैं, तो मैं तुरंत शुरू कर दूंगा सर।
और फिल्म की शूटिंग जिसमें अनुपम खेर आप कह रहे हैं वो,
हाँ वो सब है सर, सब है, वो 5 तारीख से शुरू है, 20 तारीख तक सर।
लेकिन कभी आपने पहले कभी सोचा था कि यूपी इतना बदल जाएगा जहां आप जैसे प्रोड्यूसर डायरेक्टर लोग आएंगे और फिल्में शूट करेंगे?
ये सब सर ये आपके सीएम साहब की देन है। उन्होंने वो ठान लिया है कि बम्बई की फिल्म इंडस्ट्री जैसी उससे बड़ी लखनऊ में फिल्म इंडस्ट्री होगी।
पहले सर क्या इमेज थी मुंबई में यूपी को लेकर?
अभी भी यूपी वाले बेचारे वहाँ आते हैं तो उनको वो अलग से ट्रीट करते हैं, बोला यूपी से आ गया सब, यूपी से आ गया। अब मैं आप केसी बोकाडिया आपकी आया तो समझो पूरी फिल्म इंडस्ट्री आ गई। तो मुझे इस बात की बहुत सेटिस्फेक्शन है और आप लोगों को भी और आपके सीएम साहब को धन्यवाद बोलिए। और यूपी से बहुत कलाकार निकलेंगे, बहुत टेक्नीशियंस हमारे बम्बई में यूपी से ही है, तो यूपी तो खजाना है साहब हर बात से लेके। तो मैं आपसे, आप सबसे प्रॉमिस करता हूँ, आपके भरोसे को मैं पूरी लाज रखूँगा and I will do my best. Thank you very much.
तो ये आपने सुना केसी बोकाडिया जाने माने फिल्म निर्माता निर्देशक साफ तौर पर कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में वो स्टूडियो खोलना चाह रहे हैं, एक इंस्टीट्यूट खोलना चाह रहे हैं। फिल्मों का तो लगातार वो अब यहीं पर उनकी शूटिंग हो रही है, पर साफ तौर पर कह रहे हैं कि जो पहले मुंबई में यूपी की जो इमेज, इमेज थी वो अब काफ़ी बदली है। कैमरा जीतन के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।